नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। हर कदम हर पल हम आपके साथ हैं, भले ही आपसे दूर सही लेकिन आपके पास है। जिंदगी में हम कभी आपके हो या ना हो, लेकिन हमें आपकी कमी का हर पल एहसास है। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज इनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारे गुड विशेस। तो चलिए शुरू करते हैं। इस दुनिया में पहली बार तुम्हारे रोने पर दुनिया खुश हुई थी। कुछ ऐसे दुनिया से जाना कि तब सारी दुनिया रोए और तुम हंसते हंसते जाओ। आगे बढ़ने के लिए हमेशा अपने बनाए रास्तों को चुनो। दूसरों के बनाए रास्तों पर चलकर आप सुरक्षित भले ही रह लें, पर मंजिल पाने के लिए रास्ते खुद बनाना सीखें। सफल होकर हमें दुनिया जानती है और असफल होकर हम दुनिया को जान जाते हैं। नींद में देखे गए सपनों से बड़े वो सपने होते हैं जिनके सुरूर में हम नींद खो बैठते हैं। संसार में सबसे असीम हमारी अपनी इच्छा शक्ति है। अगर हम कुछ ठान लें तो ब्रह्मांड भी सीमित नजर आएगा। दुनिया में सबका दिन 24 घंटे का है। जिन्हें सफल होना होता है वो इसी का सदुपयोग करना सीख लेते हैं।
तो चलिए अब जान लेते हैं आज के डेली राशिफल के बारे में।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग क्रीम रहने वाला है और जो लकी नंबर है वो नंबर नौ रहेगा। आज आपके अंदर इच्छा शक्ति बढ़ रही है, लेकिन इसका उपयोग करके आपको आगे बढ़ना ही होगा। लक्ष्य केवल आपके लिए नहीं बल्कि आसपास के लोगों के लिए भी उपयुक्त साबित हो सकता है। आपके परिवार के लिए, आपकी धर्मपत्नी के लिए, आपने आपके आपके जो पति हैं उनके लिए। अपने आप को मार्ग से भटकने नहीं देना है आपको, बल्कि आगे बढ़ते जाना है। और साथ ही में आज के दिन गुस्सा और ईगो को काबू में रखना बेहद ज़रूरी है आपके लिए, वरना आप अपने लिए मुश्किलें पैदा कर सकते हैं। साथ में आज कई व्यापारियों को लाभ भी आज आपको देखने को मिल सकता है, खास करके थोक के व्यापारियों को काफ़ी हद तक लाभ देखने को मिल सकता है। साथ में जो किसी किसी का काम है सप्लाई वगैरह प्रदान करना, तो वो भी सर्विस वगैरह प्रदान करते हैं किसी भी रूप में, तो उसमें भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिल सकता है आज के दिन। हाँ, पालतू की गतिविधियों से ज़रा ध्यान हटाइए और अपने कार्यों पर ज़रा उचित ध्यान दीजिएगा। समय बहुत ही बढ़िया है, अनुकूल है, इसलिए भरपूर उपयोग कीजिएगा। आज घर का माहौल व्यवस्थित बना रहेगा। आस पड़ोस में किसी धार्मिक समारोह में जाने से लोगों के साथ मेल मिलाप बढ़ता नजर आएगा। किसी किसी समय में आपका मन छोटी छोटी बातों को लेकर विचलित हो सकता है। आपकी मनोस्थिति पर नियंत्रण रखना बेहद जरूरी रहेगा, क्योंकि आपकी परेशानियों का नेगेटिव प्रभाव आपके परिवार पर भी पड़ेगा।
भाइयों के साथ संबंधों में कटुता मत आने दीजिएगा। आज आपको अपने भाइयों के साथ बनाकर रखनी होगी। साथ ही में आज सितारे आपके बारे में ये भी कह रहे हैं कि आज के दिन जो है, जिन कामों में प्रगति चाह रहे थे, उनके बारे में लगभग आपका इंतज़ार अब खत्म होने वाला है। यानी कि आपको प्रगति मिलने वाली है जैसा कि आप चाहते थे। अपने प्रयत्नों को योग्य दिशा में जारी रखिएगा, यानी कि मेहनत करते जाइए, सफलता मिलने वाली है आपको। परिवार के किसी व्यक्ति के बर्ताव की वजह से आपको मानसिक रूप से इनसिक्योरिटी महसूस हो सकती है। हर परिस्थिति में केवल खुद के ही बारे में सोचना रिश्तों में दरार पैदा कर सकता है, इसलिए जरा दूसरों के बारे में भी सोचिए, अपने सोचने का दायरा बढ़ाइए। आज पैतृक संपत्ति और वसीयत से जुड़े मामले जो हैं वो आपके हल हो सकते हैं। इसके लिए आपको प्रयास करते रहना चाहिए। अपने व्यक्तिगत कार्य को पूरा करने में भी ध्यान दें। समय बहुत अनुकूल है, आपको अवश्य सफलता मिलेगी। घर में किसी धार्मिक आयोजन से पॉजिटिव ऊर्जा बनी रहेगी। किसी निकट संबंधी का ही कोई नेगेटिव व्यवहार आपको व्यथित कर सकता है। अपनी हर एक योजना को जरा गुप्त तरीके से रखिए, उजागर ना हो जाए कहीं, नहीं तो उसका कोई नाजायज फायदा भी उठा सकता है आज के दिन में। धन से रिलेटेड लेन देन करते समय आपको हर चीज को देखना होगा, सावधानी यूँ कहे तो बरतनी होगी आपको। तो ये बात करते हैं और आगे बढ़ते हैं आज के व्यवसाय के बारे में। तो व्यवसाय कहता है कि आज कार्यक्षेत्र में कर्मचारियों पर बहुत ही ज़्यादा विश्वास ना करके सभी गतिविधियों पर अपनी उपस्थिति रखना बेहद ज़रूरी है। किसी भी गैर कानूनी काम में इंटरेस्ट मत लीजिएगा। इस समय किसी प्रकार की इंक्वायरी या फिर पेनल्टी लगने की स्थितियां भी बन रही है। साथ ही में आज काम से रिलेटेड यात्रा की वजह से काम करने का नया दृष्टिकोण आपको प्राप्त हो सकता है। साथ ही में आज स्त्री वर्ग से जुड़े व्यवसाय सफल रहेंगे, यानी कि जो लेडीज़ हैं जो काम करती हैं, जैसे कपड़ों का या किसी भी रूप में आप काम करती हैं, स्टिचिंग वगैरह का भी हो सकता है, तो उसमें आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं। अगर कोई पार्टनरशिप करने की सोच रहा है तो उस पर फ़ौरन अमल करें, बेटर रहेगा, क्योंकि सफलता मिलने की उचित योग भी बने हुए हैं, तो बहुत ही बढ़िया हो सकता है आपके लिए। नौकरी पेशा स्त्रियों के लिए कुछ नई उपलब्धियां भी आज के दिन बनने जा रही हैं। साथ में आज काम से रिलेटेड उत्पन्न हुए कठिन प्रश्नों का समाधान जो है वो आपके द्वारा मिल सकता है। इसके साथ ही करियर में आज जो लोग कुछ नौकरी वगैरह ढूंढ रहे हैं उनको नौकरी भी मिल सकती है। थोड़ी सी मेहनत आपकी जो है काम में बहुत ही अच्छे रिजल्ट लेकर आ सकते हैं। साथ में आज स्टूडेंट्स का फोकस भी अपने पढ़ाई पर और करियर पर लगातार बना रहेगा। स्टूडेंट जो हैं अभी जिनकी परीक्षाएं चल रही हैं उनको काफ़ी हद तक अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं और जिनकी परीक्षाएं खत्म हो चुकी हैं तो उनके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे, क्योंकि आपने जो मेहनत की थी उनके अनुसार आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं, तो तैयार रहिएगा।
अब आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं आज के जो है स्वास्थ्य के बारे में। स्वास्थ्य कहते हैं कि आज पेट से रिलेटेड दिक्कतों में राहत पाने के लिए खान पान और दिनचर्या को आपको संयमित रखना पड़ेगा। पेट में जलन के कारण तकलीफ कई लोगों को हो सकती है, बदन दर्द की तकलीफ भी कई लोगों को हो सकती है। आपको ज़्यादा काम करने की वजह से, बैठे रहने की वजह से ये तकलीफ हो रही है, तो प्लीज़ आज आपको जो है भरपूर मात्रा में लेट कर आराम लेना चाहिए। काम की दिक्कत की वजह से तनाव, गुस्सा, ये सब चीज़ें तो होती ही रहती हैं, लेकिन इसकी वजह से आज ब्लड प्रेशर और शुगर लेवल जैसी समस्याएं भी बढ़ सकती हैं। तो आपको ज़्यादा हाइपर नहीं होना है, तनाव नहीं लेना है, स्ट्रेस नहीं लेना है, अच्छे से काम कीजिए। और हाँ, सुबह की सैर और नेचर के साथ ज़रा टाइम स्पेंड कीजिए, बहुत ही बड़े रहे। यानी कि खुले एरिया में जाइए जहाँ पर आपको हरियाली मिले, झील मिले, पानी मिले, मतलब बहुत ही अच्छी नेचर के साथ आप कनेक्ट करें तो बहुत बढ़िया रहेगा। तो ये बात कर ली हमने अभी स्वास्थ्य की। तो अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के जो है आज के विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय आपके लिए कहता है कि आज आपको जो है घर में जो है देसी कपूर चलाना चाहिए। साथ में आज अगर आप चंदन गूगल लुबान की धूली देते हैं तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। इसी के साथ ही अपने गुरु मंत्रों का जाप करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। और हाँ, गरीबों में गुप्त रूप से दान करना किसी भी चीज़ का या फिर ज़रूरतमंदों की मदद करना बहुत ही उम्दा रहेगा। तो आप ये आसान से उपाय करते जाएंगे तो आपकी ज़िंदगी हमेशा खुशहाल बनी रहेगी। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।